असलाम अलेकुम वेल्कम टो बैक एशन ट्रेड टीवी जैसे कि आपको मालूम है कि हम एक नया प्रोग्रम शुरू किया है डिजिटल ट्रेडिंग इसमें हम बता रहे हैं कि आप डिजिटल ट्रेडिंग यानि कि क्रिप्टो ट्रेडिंग या फॉरस्ट ट्रेडिंग कैसे कर सेथ від可nt加प और हम बात करें क्रिप्टू में फाद अव अगर इसकी बात की है कसरे मालूंद क्या है अगर में निक्वल की जांच अगर समझने के लिए वह सबस्ते हैं को करने का असल मकसद क्या था कर सो साल पीछे तो बिट कुछ से पहले जैसे ट्रेडिंग की जाती थी शाय को फेस्टुफेस ट्रेडिंग की जाती थी या दो इसान है हनी और सभि हभी और सनी और दोनों ने आपस में गज्ण एक सारव गलेट करनी घृट मेไह कब मकर एब यहां पर इश्य यह आ रहा था के मिक्डार का काफी मसला हा परनेशनल एडवाइजर जब बैठे तो उन्होंने का यार यह तो काफी इशू आ रहा है इसके अंदर यह है कि हम इसको एक्वली मिकदार को कैसे मैनेज करेंगे जब इसके बारे में बातचीत की गई तो उन्होंने क्या किया कि अंदर यानि के शरिफिया चांदी के शरिफ कि इसको पर ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया जब आसासा दोर बुजबता गया तो अंग्रेजों ने जब पुरी दुनिया के उपर कब्जा किया तो उन्होंने क्या किया कि आप ऐसा करें जित्तरे मीं गोल्ड आपके पास पड़ा हुए वह हमें आपके साथ एक पेपर कर सब्सक्राइब करते हैं उसके इसके पास गोल पड़ा होता है जब 2009 में सटोशन आकमो ने देखा कि यार यह क्या चीज है इए ग्रॉप है सब्सक्राइब करेंदर पेंक इन्मोल्व होते हैं क्यूंकि जब भी हम पैंक के साथ लिंक होते हैं तो हमें काफी डिपोजिट व कि यूद्ध करते हैं तो इसको बदे नजर रखते हुए कि आज अगर हम ट्रेड करते हैं तो ऩो हमारे जो फालटी है वो बेंक है तो हम इसको नकालते हुए हम एक दुसरे के साथ Biden करें इसको मत नजर रखते हुए बिटकुन की बुनियाद और इसके जो इसको लौच किया गया अगर बिटकुन की बात की जए है तो काफी यूजर ये कहते हैं काफी BANKER ये कहते हैं कि Bitcoin hackable है या इसकी जो value क्या है तो अगर मैं बात कुछ अगर हम example के तोर पर जो हमारे पास currency है और इसको ही हम जेन से नकाल देंगे इसकी कोई value नहीं है तो इसका मतलब इसकी कोई value नहीं कर पूरी दुनिया कहा देंगे पाकिस्तान की जो currency है इसकी कोई value नहीं है तो इसका मतलब इसकी कोई value नहीं क्योंकि ये currency की value हम खुद decide करते हैं तो जब हम एक दुसरे का साथ trade करते हैं तो इसकी value बन जाती है ऐसे digital currency bitcoin के साथ हुआ जब लोगों ने देखा कि इसकी value 10 dollar से start वही तो लोगों ने इसको खरीदना शुरू किया जब आप supply and demand की बात करते हैं तो जब एक चीज़ को ज़्यादा buy किया जाता है उसकी supply and demand बढ़ती रहती है ऐसे ही इस bitcoin की supply and demand काम करती रही अगर इसकी hacking की बात करूं तो इसको blockchain के साथ लिंक किया गया मगर को हैक कोई भी नहीं कर सेथा है इसकी reason क्या है इसके पीछे multiple pronouns block ओर multiple computer काम कर रहे इसको को रहा है इसके स्क्राव सकता में बे צरा सकता है एक आपको proof ज़र्णेर की जाती है जो सिरुए आपके पास होगी अगर व्यूंत कर देटें या किसी को देते हैं तो उस सुरत में आपका बिटकुइन हैक हो सकता है मगर बिटकुइन के ऐजा खूद अगर को बंदा हैक चाहे तो वह नहीं कर सकता यह थी बिटकुइन के बारे में आपको इंफर्मेशन देनी थी तो बिटकुइन 2009 में जब इसका स्टार्ट किया गया प्रिविए से जाब पर ट्रेडिंग की जाती थी तो कैसे ट्रेडिंग की जाती थी मिटकुइन हाई हाई 64,000 डालर तक टच करके अब तक जो बिटकुइन 24,000 तक ट्रेड हो रहा है तो आगने वाली जो वीडियो है इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कूंसी एक्चें टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें बल्ला इकन को जुरूर क्लिक करें